हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Milind Walawalkar, development officer and SBA from MDO two, आप सभी लोगों का आज के इस नए वीडियो में स्वागत करता हूं। और सबसे पहले आप सभी लोगों को दशहरा की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। दोस्तों, हमारे लास्ट वीडियो में हमने देखा और जाना एम्प्लॉयर एम्प्लॉय इंश्योरेंस के बारे में। आइए आज के इस नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ शुरुआत करते हैं पार्टनरशिप इन्शुरन्स के बारे में। आइए एक उदाहरण लेकर पार्टनरशिप इन्शुरन्स समझने की कोशिश करते हैं। एक पार्टनरशिप फर्म है जिसके तीन पार्टनर्स हैं, एक मिस्टर अमर, दो मिस्टर अकबर और तीन मिस्टर एंथोनी। इस पार्टनरशिप फर्म में अमर ने लाया हुआ कैपिटल है 50 लाख, अकबर का कैपिटल है 30 लाख और एंथनी का कैपिटल है 20 लाख। अमर जो है ये मार्केटिंग में एक्सपर्ट है, अकबर का स्किल प्रोडक्शन है और एंथनी एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर है। यह उनका अपना अपना नॉलेज और स्किल और एक्सपर्टाइज ये होने के कारण ही ये तीनों ने इकट्ठा आकर पार्टनरशिप फर्म शुरू की है। इन तीनों का अपनी अपनी एक्सपर्टाइज और फाइन ट्यूनिंग की वजह आज वे अपने पार्टनरशिप फर्म को एक अच्छी मुकाम पर ले जाने में कामयाब हुए हैं। मगर किसी वजह इन तीनों में से किसी पार्टनर की अचानक मृत्यु हो जाए तो यही फर्म बहुत बड़ी प्रॉब्लम में गिर सकती है। समझिए कि एक partner, for example mister Akbar की अचानक मृत्यु हो जाती है तो बाकी दो पार्टनर्स माने अमर और एंथनी, इनको बहुत बड़ा झटका लग सकता है। एज पर रूल उनके पास तीन विकल्प माने ऑप्शंस होंगे। ऑप्शन नंबर वन, अकबर के परिवार में से किसी को उसकी जगह लेना होगा, मगर शायद उसके परिवार के मेंबर के पास वह प्रोडक्शन स्किल ना हो, उससे पार्टनरशिप फर्म को कोई भी फायदा ना हो, तो भी फर्म का प्रॉफिट उनके साथ शेयर करते रहना होगा। ऑप्शन नंबर टू, अकबर के परिवार को अकबर ने लाया हुआ कैपिटल प्लस उसका बिजनेस गुडविल, इसका शेयर देकर अलग करना होगा।
गुडविल का मतलब होता है लास्ट थ्री इयर्स का net profit. For example, last तीन साल का टोटल नेट प्रॉफिट मतलब gross profit minus income tax, मतलब टैक्स भरने के बाद बचा हुआ टोटल प्रॉफिट अगर तीन करोड़ रुपया है तो उनका परसेंटेज शेयर तीनों का बनता है। अमर का बनता है फिफ्टी परसेंट माने डेढ़ करोड़ प्रॉफिट, अकबर का बनता है थर्टी परसेंट माने नब्बे लाख प्रॉफिट, और एंथनी का बनता है twenty percent which is sixty lakhs profit. Akbar का गुडविल नब्बे लाख प्लस उसने लाया हुआ तीस लाख कैपिटल, इसकी टोटल बनती है एक करोड़ बीस लाख, जो उसके परिवार को तुरंत देना होगा। ऑप्शन नंबर थ्री, ये दो ऑप्शन के अलावा तीसरा ऑप्शन उनके पास ये होगा, उन्हें एक नया like minded and skilled partner ढूंढना होगा जो एक करोड़ बीस लाख रुपया कैपिटल पार्टनरशिप फर्म में ला सके। नॉर्मली फर्म दूसरा ऑप्शन लेना पसंद करती है और उस वक्त उन्हें एक करोड़ बीस लाख रुपया इतना बड़ा फंड तुरंत अरेंज करना पड़ता है। इससे शायद प्रॉफिट या कैपिटल में से, या तो फर्म की कोई असेट बेचकर, या तो बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से लोन लेकर उन्हें ये एक करोड़ बीस लाख रुपया अदा करना पड़ेगा। बहुत बार बना बनाया बिजनेस बेचना भी पड़ सकता है या बंद भी करना पड़ सकता है। ऐसी स्थिति से बचने के लिए LIC का पार्टनरशिप इन्शुरन्स काम आता है। पार्टनरशिप इन्शुरन्स लेते वक्त सारे पार्टनर्स का इंश्योरेंस लेना ज़रूरी होता है। यहाँ पे अमर का 50% शेयर है, अकबर का 30% शेयर है, एंथनी का 20% शेयर है। अमर का कैपिटल 50 लाख, अकबर का कैपिटल 30 लाख और एंथनी का कैपिटल 20 लाख है। और तीनों का गुडविल देखा जाए तो अमर का एक करोड़ पचास लाख गुडविल, अकबर का 90 लाख गुडविल और एंथनी का 60 लाख गुडविल है। तो अमर की मैक्सिमम इंश्योरेंस वैल्यू बनती है 2 करोड़, अकबर की बनती है एक करोड़ बीस लाख और एंथनी की बनती है 80 लाख रुपया। अगर इस फर्म ने इन सारे पार्टनर्स का इंश्योरेंस लिया होता तो अकबर की मृत्यु पश्चात इंश्योरेंस कंपनी खुद उनके फर्म को एक करोड़ बीस लाख रुपया अदा कर दी और पार्टनरशिप फर्म टूटने से या बंद होने से और फिनेंशियल प्रॉब्लम से बच सकती है। एडवांटेजेस टू द फर्म, बिना पार्टनरशिप फर्म का कामकाज बिगाड़े LIC पॉलिसी से आया हुआ पैसा अकबर का अकाउंट सेटल करने में काम आ सकता है। फर्म को जो सडन फाइनेंशियल सेटबैक आ सकता था उससे फर्म बच सकती है।
फर्म जो तीनों पार्टनर्स का प्रीमियम भरेगी वो इनकम टैक्स एक्ट सेक्शन 37(1 के तहत बिजनेस एक्सपेंसेस क्लेम कर सकते हैं। इससे फर्म की टैक्स लायबिलिटी कम होगी। यह प्रीमियम पार्टनर्स के अकाउंट में परक्विजिट करके ऐड नहीं होंगे। डेथ क्लेम की राशि पार्टनरशिप फर्म के उस साल के बिजनेस इनकम में ऐड होगी। अगर पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व होती है तो सारी पॉलिसीज एक तो सरेंडर करनी होगी या हर एक पार्टनर को असाइन करके उन्हें आगे से अपना प्रीमियम खुद भरना होगा। सारे पार्टनर्स का इंश्योरेंस होने की वजह से एम्प्लॉइज और कस्टमर्स दोनों का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट होगा और फर्म की मार्केट स्टेबिलिटी बढ़ेगी। सारे पार्टनर्स में कॉन्फिडेंस, सेंस ऑफ सिक्योरिटी और लॉयल्टी भी बढ़ेगी। फर्म के बैंकर और क्रेडिटर्स को भी एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी होगी। Requirements for partnership insurance. Partnership deed और सप्लीमेंट्री पार्टनरशिप डीड जिसमें तय किया हो कि सारे पार्टनर्स का इंश्योरेंस कराना है और एक पर्सन को ऑथराइज करना पड़ेगा to sign all the insurance contract. Copies of audited profit and loss account, balance sheet, capital account और income tax returns for last 3 years देने होंगे। यह प्रपोजल LIC के 340 फॉर्म के तहत आपको सबमिट करने होंगे। फिलहाल इसमें सिर्फ Term Insurance ही अलाउड है, जो कि है जीवन अमर। दोस्तों, आज भी पार्टनरशिप फर्म्स में सिर्फ 10 से 20 टक्का पार्टनरशिप फर्म्स ने ये इंश्योरेंस लिया हुआ है। इसका मतलब है यहाँ पे 80% पोटेंशियल अनटैप्ड सेगमेंट अभी भी एडवाइजर्स के लिए खुला है। कारपोरेट सेगमेंट में अपनी पहचान बढ़ाकर हमारे एडवाइजर्स पार्टनरशिप फर्म्स को अगर विजिट करें और उन्हें इस स्कीम के बारे में एजुकेट करें तो काफ़ी सारा बिजनेस यहाँ से आ सकता है। कोई एडवाइज़र इस कारपोरेट इंश्योरेंस को अपनी स्पेशलिटी बनाकर इसमें बहुत बड़ा बिजनेस खड़ा कर सकता है। अगर आपने इस वीडियो को समझकर एक भी पार्टनरशिप इन्शुरन्स सेल की तो उसी में इस वीडियो की सफलता होगी। दोस्तों धन्यवाद। Thank you and stay safe.